Hello दोस्तों, NEET गुरु क्लासेस में आपका स्वागत है। और आज हम चैप्टर 4 पढ़ेंगे क्लास 11th NCERT biology का, जो कि है animal kingdom. ठीक, तो मैं जो पॉइंट्स हाईलाइट करूंगा वो आपको नोट्स में लिखने हैं, तो कॉपी और पेन लेके बैठिए। ठीक, तो पहली चीज़ एनसीईआरटी बताता है कि क्लासिफिकेशन की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो as a over million of species has been described till now. तो एनिमल की मिलियंस स्पीसीज हम लोग को अभी तक पता चल चुकी हैं, तो उनको पढ़ने के लिए और उनकी पढ़ाई को आसान बनाने के लिए हमें क्लासिफिकेशन की ज़रूरत पड़ी। फिर उसके बाद हम देखेंगे बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी किस बेस पे क्लासिफिकेशन किया गया है। ठीक, तो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में कुल 5 चीज़ें आपको याद रखनी है। पहला है अरेंजमेंट ऑफ सेल्स, यानी ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, टिश्यू लेवल का है या सेल लेवल का है। तो ठीक, अभी ये चीज़ें आगे पढ़ेंगे, अगर आपको नहीं पता तो हम समझाऊंगा मैं आपको। ठीक, दूसरा है बॉडी सिमेट्री, यानी सिमेट्री कैसी है बॉडी में। तीसरा है नेचर ऑफ सीलोम। चौथा है पैटर्न, किसका पैटर्न, डाइजेस्टिव, सर्कुलेटरी या रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पैटर्न। ठीक, तो ये 5 पॉइंट आप एक के बाद एक लिख लीजिए अपनी कॉपी में। इन्हीं 5 के बेसिस पे क्लासिफिकेशन किया गया है। तो आप शुरू करते हैं एक एक करके डिस्कस करना। तो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पहला है, जिसको आप अरेंजमेंट ऑफ सेल्स कहते हैं। Though all members of Animalia are multicellular, आपको पता है एनिमेलिया के जितने भी मेंबर हैं सब मल्टीसेलुलर होते हैं, लेकिन डिफरेंट तरह का इसमें सेल का अरेंजमेंट देखने को मिलता है। जैसे कि स्पॉन्जेस यानी जो मोनेरा होता है उसमें हमको लूज सेल एग्रीगेट्स देखने को मिलते हैं। लूज सेल एग्रीगेट मतलब होता है ग्रुप, तो सेल्स का ग्रुप देखने को मिलता है जिसको हम सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। ठीक, तो मोनेरा यानी स्पॉन्जेस में हमको सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलता है। साथ ही साथ डिवीजन ऑफ लेबर भी देखने को मिलता है, यानी काम का बंटवारा देखने को मिलता है। फिर दूसरा फाइलम है हमारे पास सीलेंट्रेट्स। सीलेंट्रेटा में हमको अरेंजमेंट जो होता है वो टिश्यू लेवल का मिलता है, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलता है। फिर उसके बाद आती है बारी प्लेटी हेलमिन्थेस की, और प्लेटी हेलमिन्थेस में हमको ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलता है। ठीक, इसके बाद हम अगला पढ़ेंगे एनेलिड्स, ऑर्थोपोड और मोलस्का। तो मोलस्का, एकाइडोडर्म और कॉर्डेटा, इन सब में हमको organ system level of organisation देखने को मिलता है। ठीक, तो सबसे हाई लेवल का ऑर्गेनाइजेशन यहीं पे होता है। कॉर्डेटा में हम लोग भी आते हैं, हम लोग में भी organ system level of organisation होता है। ठीक, फिर उसके बाद जो ऑर्गन सिस्टम का होता है, जो ऑर्गन्स होते हैं वो अलग अलग तरह के पैटर्न शो करते हैं। जैसे कि डाइजेस्टिव सिस्टम पहले से देखते हैं हम, तो डाइजेस्टिव सिस्टम जो प्लेटीहेलमिन्थिस में बताया गया है वो सिंगल ओपनिंग का होता है, ठीक, सिंगल ओपनिंग का डाइजेस्टिव सिस्टम मतलब इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम। जैसे अगर हम लोग ह्यूमन की बात करें, अपनी बात करें, तो दो ओपनिंग होती है, एक माउथ और एक एनस। ठीक, खाने के लिए अलग ओपनिंग और वेस्ट प्रोडक्ट निकालने के लिए अलग ओपनिंग। लेकिन प्लेटी हेलमिन्थिस में सिंगल ओपनिंग देखने को मिलेगी, इसीलिए हम इनको इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम, यहाँ देखिए लिखा हुआ है इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम बोलेंगे। ठीक, और यही सिंगल ओपनिंग हमारा माउथ भी होगी, serve as both mouth and anus. ठीक, तो इनकम्प्लीट में एक ही ओपनिंग होती है और वो दोनों का काम करती है। फिर दूसरा है complete digestive system. Complete digestive system में हमें दो ओपनिंग देखने को मिलेगी, जैसे हम लोग में होता है माउथ और एनस अलग अलग। ठीक, तो ये दो चीज़ हो गई। तो ये हो गया डाइजेस्टिव सिस्टम का पैटर्न। अब हम पढ़ेंगे सर्कुलेटरी सिस्टम का पैटर्न। ठीक, सर्कुलेटरी सिस्टम का पैटर्न आप देख रहे हैं यहाँ पे, पहला है open type. Open type circulatory system वो होता है जिसमें ब्लड जो होता है, blood is pumped out of heart, heart से ब्लड निकलता है और सेल्स और टिश्यू जो होते हैं वो डायरेक्ट उसी में बाथ कर लेते हैं, मतलब नहा लेते हैं। जैसे आप एक अपने भगवान को नहलाते हैं इस टाइप से डायरेक्टली उसमें बात करते हैं। ठीक, जैसे आप किसी झरने के नीचे खड़े हो जाएं इस टाइप से। तो ओपन टाइप में ये होता है। और क्लोज टाइप में जो होता है, जैसे हम लोग में क्लोज टाइप में क्या होता है कि वेसल्स होती हैं कई सारी। तो वेसल्स होती हैं वेरिंग डायमीटर्स की, वेरिंग मतलब अलग अलग तरह के, जिसको जैसे हो गया आर्टरीज, वीन्स और कैपिलरीज। तो इसमें कैपिलरी जो होती है वो सबसे छोटी होती है। ठीक, तो क्लोज टाइप में वेसल के थ्रू ब्लड बहता है, जैसे नस होती है हम लोग की, नस के थ्रू ब्लड बहता है। ठीक, तो ये दोनों हो गया सर्कुलेटरी सिस्टम का क्लासिफिकेशन।
तो सिमेट्री हमें तीन तरह की पढ़नी है। पहला है एसिमेट्रिकल। एसिमेट्रिकल में हम कहीं से भी लाइन ड्रा कर दें, सेंटर से गुजरती हुई लाइन हम कहीं से भी किधर से भी ड्रॉ कर दें, लेकिन does not divide into equal halves, equal halves हमको देखने को नहीं मिलेंगे। ठीक, तो जो एसिमेट्रिकल है वो है स्पॉन्जेस, यानी मोनेरा जो हमारा फाइलम है वो पूरा एसिमेट्रिकल है, वहाँ पे हमें कोई सिमेट्री देखने को नहीं मिलेगी। दूसरा है हमारा रेडियल सिमेट्री। रेडियल सिमेट्री मतलब जो हर तरफ से कहीं से भी आप लाइन एक खींच दीजिए उसको टू आइडेंटिकल हाफ्स में डिवाइड कर देगा। तो मेन चीज़ आपको याद रखनी है जो एनी प्लेन, यानी कहीं से भी आप लाइन खींच के उसको डिवाइड कर सकते हैं, उसको रेडियल सिमेट्री कह सकते हैं। ठीक, तो जैसे एक आप गोला सर्कल बना दीजिए, सर्कल के बीच से होती हुई कोई भी लाइन आप खींचेंगे तो दो इक्वल पार्ट में सर्कल डिवाइड हो जाएगा, तो वही होता है रेडियल सिमेट्री। ठीक, फिर रेडियल सिमेट्री जो है वो सीलेंट्रेट, टीनोफोरा और एकाइनोडर्मेटा में पाई जाती है। ठीक, ये याद रखिएगा।
तीसरी सिमेट्री जो हमें पढ़नी है वो है बाइलेटरल सिमेट्री। बाइलेटरल जैसे नाम दिया, बाई मतलब दो, तो एक ही प्लेन ऐसा है, body right into in only one plane, केवल एक ही प्लेन ऐसा है जिसके थ्रू आप डिवाइड कर सकते हैं। ठीक, तो तीन तरह की सिमेट्री आपने पढ़ ली, बाइलेटरल, रेडियल और एसिमेट्रिकल। अब जो ये बाइलेटरल वाली है ये एनालिड्स में और आर्थ्रोपोड में देखी जाती है। अब एग्जाम्पल आप देख लीजिए जो एनसीईआरटी ने दिया है, क्योंकि उससे आपको आसानी से समझ में आएगा। ये है आपकी रेडियल सिमेट्री। तो हाइड्रा का फिगर है, देखिए यहाँ पे रेडियल सिमेट्री, इसको हम किसी भी तरफ से डिवाइड कर दीजिए प्लेन में तो आपको इक्वल पार्ट देखने को मिल जाएगा। ठीक, दो इक्वल पार्ट। ये है आपका दूसरा बाइलेटरल सिमेट्री, क्रैब का एक फिगर है। तो यहाँ से आपको बीच से इस वाली लाइन के थ्रू अगर आप काटेंगे तब तो आप अलग अलग दो सिमेट्री देख सकते हैं, दो पार्ट अलग अलग देख सकते हैं जो कि इक्वल होंगे। लेकिन अगर आप इस लाइन के थ्रू काट दें, ठीक, तो हॉरिजॉन्टल लाइन के थ्रू अगर आप काट देंगे तो नहीं मिलेगी। तो ये बाइलेटरल सिमेट्री होती है जिसमें सिर्फ एक ही लाइन के अलॉन्ग, यानी ये वाली लाइन के अलॉन्ग आपको देखने को मिलती है सिमेट्री। ठीक, तो ये हो गया हमारा सिमेट्री। अब हम आगे चलते हैं। अगला बेसिस जो हमारे पास है वो जर्म लेयर के आधार पे है। जर्म लेयर क्या होता है? जब हम एम्ब्रियो के स्टेज में होते हैं तो हमारे में दो या तीन लेयर पाई जाती हैं जो कि बाकी ऑर्गन्स को डेवलप करती हैं। जो हमारा हार्ट है, लीवर है, ये सब उन्हीं जर्म लेयर से डेवलप होता है। ठीक, तो उन जर्म लेयर में कभी कभी दो लेयर होती हैं तो डिप्लोब्लास्टिक कहते हैं, जब हमें दो जर्म लेयर होती हैं। जब तीन जर्म लेयर होती हैं तो ट्रिप्लोब्लास्टिक कहते हैं। ठीक, तो अब हम एक एक करके पढ़ते हैं। जो डिप्लोब्लास्टिक होती है उसमें एक्सटर्नल जो होती है वो एक्टोडर्म लेयर होती है। ठीक, और जो इंटरनल लेयर होती है उसको एंडोडर्म कहते हैं। तो दो लेयर हो गई, एक्सटर्नल बाहर वाली यानी आउटर एक्टोडर्म और इंटरनल एंडोडर्म। और ये पाया जाता है सीलेंट्रेटा में। अब यहाँ पे आप फिगर देखिए पहले यहाँ पे, तो ये बाहर वाली लेयर जो है ब्लू कलर की, ये एक्टोडर्म हो गई। जो अंदर की लेयर है ये वाली, ये ग्रे कलर की जो है एंडोडर्म हो गई। और जो बीच में ये है रेड कलर, ये आपको लेयर नहीं कहेंगे क्योंकि अगर ये वाली भी लेयर मान ले तो ट्रिप्लोब्लास्टिक हो जाएगा ना। तो ये रेड कलर वाली ये जो है ये मीजोग्लिया कहलाती है। ये यहाँ पे आप देखिए मीजोग्लिया, ये एक अनडिफरेंशिएटेड लेयर होती है। अनडिफरेंशिएटेड मतलब इसमें आपको सेल्स नहीं देखने को मिलेंगी। देखिए यहाँ पे कहीं सेल्स नहीं देखने को मिल रही है। ठीक, तो ये अनडिफरेंशिएटेड लेयर होती है और जो ये एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में होती है। ठीक, तो आप इसको ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं कह देंगे कि एक्टोडर्म है, एंडोडर्म है, मीजोग्लिया, तीन लेयर हो गई, नहीं। मीजोग्लिया को आप अनडिफरेंशिएटेड लेयर है, इसको आप काउंट नहीं करेंगे। तो यहाँ डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन है, एक्टोडर्म एक लेयर और एक लेयर एंडोडर्म हमारी। और ये सीलेंट्रेटा एग्जाम्पल आप जरूर याद रखिएगा। ठीक, तो ये हो गया हमारा डिप्लोब्लास्टिक। हम ट्रिप्लोब्लास्टिक पढ़ते हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक में देख लीजिए आप तीन लेयर हैं, तो एक्टोडर्म और एंडोडर्म दोनों में सेम है। बीच में यहाँ रेड कलर की एक डिफरेंशिएटेड लेयर है। यहाँ आप देखिए, यहाँ पे जैसे इस वाले में देखिए, इस वाले में कोई सेल्स नहीं दिखाई गई थी, यहाँ पे आपको सेल दिखाई गई है क्लियरली, ठीक। तो ये डिफरेंशिएटेड है, जबकि वो ये वाली अनडिफरेंशिएटेड है, और इसको हम मीजोडर्म कहते हैं। तो ट्रिप्लोब्लास्टिक में तीन लेयर, एक बाहरी सबसे एक्टोडर्म, उसके सबसे अंदर वाली एंडोडर्म और बीच वाली मीजोडर्म। तो ये ट्रिप्लोब्लास्टिक का फिगर है आपका एनसीईआरटी का, ठीक, याद रखिएगा। जैसे कि यहाँ लिखा है एनसीईआरटी ने थर्ड जर्मिनल लेयर, तीसरी भी लेयर यानी मीजोडर्म जब पाई जाती है तो उसको हम ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल कहते हैं। और ये हमें प्लेटी हेलमिन्थिस से लेकर कॉर्डेटा तक देखने को मिलता है, ठीक। अब हम आते हैं अगला बेसिस जो है वो है सीलोम। सीलोम के बेसिस पे तो सीलोम जो होती है वो कैविटी होती है। कैविटी मतलब खाली जगह, किसी जैसे बॉल के अंदर कैविटी होती है, आप फुटबॉल के अंदर खाली जगह होती है तो उसको कैविटी कह सकते हैं। वैसे ही तो सीलोम कैविटी होती है जो हमारी अभी हमने तीन जर्मिनल लेयर पढ़ी, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म, तो उन्हीं के बीच में ये कैविटी पाई जाती है, ठीक। तो पहले देखते हैं प्रेजेंस और absence of a cavity between the body wall and the gut wall. Body wall and the gut wall, ये दोनों एक्टोडर्म और एंडोडर्म को शो करते हैं, ठीक। बॉडी यानी बाहर वाली वॉल, गट यानी अंदर वाली वॉल। तो इसमें अगर कैविटी होगी इनके बीच में तो उसको सीलोम कहेंगे। और ये जो कैविटी है वो लाइंड बाय मीजोडर्म, अगर इस कैविटी को आसपास से मीजोडर्म है, आसपास से घिरी हुई है मीजोडर्म से, तो उसको सीलोम कहेंगे। और इस तरह के एनिमल्स को सीलोमेट कहेंगे। जैसे एग्जाम्पल देखिए तब आपको समझ में आएगा। तो ये वाली, ये जो ऑप्शन है आपका ए वाला, ये आपका सीलोमेट एनिमल का है। तो ये बाहर वाली लेयर एक्टोडर्म और अंदर एकदम छोटी सी ग्रे कलर की लेयर एंडोडर्म, और जो बीच की लेयर है देखिए इसमें कैविटी खाली जगह बन गई है, ये वाली रेड और ये वाली रेड, ये दोनों मीजोडर्म है, दोनों बीच वाली लेयर है, इसके बीच में एक कैविटी यानी छेद बन गया है, खाली जगह बन गई है, इसको आप सीलोम कहेंगे, ठीक। और ऐसे एनिमल्स को आप सीलोमेट कहते हैं। तो ये हो गया सीलोम वाला। अब ये पाया कहाँ जाता है, तो annelid, Mollusca, Arthropoda, Echinodermata, Hemichordata और कॉर्डेटा तक। तो इसमें सब में आपको ट्रू सीलोम यानी सीलोमेट एनिमल्स आपको देखने को मिलेंगे। इसको ट्रू सीलोम भी कहते हैं, याद रखिएगा। फिर उसके बाद कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जिसमें body cavity is not lined by mesoderm. Mesoderm से बॉडी कैविटी लाइंड नहीं होती, मतलब पूरी पूरी मीजोडर्म नहीं प्रेजेंट होगा, बल्कि जो मीजोडर्म होगा वो स्कैटर्ड पाउच यानी बिखरे हुए पाउच के रूप में होगा एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच। जैसे यहाँ आप एग्जाम्पल देखिए, फिगर देखिए, ज़्यादा समझ में आएगा। इस वाले फिगर की बात करा जा रहा है यहाँ पे बी वाले की। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो मीजोडर्म है ये पाउच के रूप में प्रेजेंट है, ये पाउच, ठीक। तो यहाँ चार पाउच दिखाए गए हैं, ये बाहर वाली एक्टोडर्म, ये एंडोडर्म और बीच में ये पूरी लेयर जो है मीजोडर्म की पाउच के रूप में प्रेजेंट है। तो ये एक स्यूडोसीलोम कहते हैं, इसको स्यूडोसीलोम की कंडीशन कहते हैं। और जिस एनिमल्स में ये पाया जाता है उसको स्यूडोसीलोमेट कहेंगे, ठीक। तो ये हो गया स्यूडोसीलोमेट, स्यूडोसीलोम।
तो यहाँ अब हम लैंग्वेज देख लेते हैं। तो such a body cavity is called pseudocoelom और animals possessing them are called pseudocoelomate. Pseudocoelomate के एग्जाम्पल एस्केहेलमिन्थिस, ये जरूर याद रखिएगा, एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो Aschelminthes. The animals in which body cavity is absent, जिसमें कैविटी होती ही नहीं है, उनको एसिलोमेट कहते हैं। जैसे कि आखिरी वाला तीसरा वाला फिगर देखिए, इसमें कहीं भी कैविटी नहीं है। एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म तीनों एक साथ प्रेजेंट है, मीजोडर्म में कहीं भी कैविटी नहीं है, ठीक। तो इसको एसिलोमेट कहेंगे। और ये इसका एग्जाम्पल आपको प्लेटीहेलमिन्थिस याद रखना है। तो ये हो गया एसिलोमेट, हमका सीलोम कंप्लीट हो गया, ठीक। अगला हमारा बेसिस है सेगमेंटेशन। सेगमेंटेशन में क्या होता है कि बॉडी जो होती है वो एक्सटर्नली यानी बाहर से और इंटरनली यानी अंदर से, दोनों तरफ से डिवाइड होती है सेगमेंट्स में, with a serial repetition of at least some organs, यानी हर एक सेगमेंट में कुछ ना कुछ ऑर्गन ऐसा होता है जो लगातार प्रेजेंट हो, ठीक। तो इसको कहते हैं ट्रू सेगमेंटेशन। और इसका एग्जाम्पल जो बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है अर्थवर्म। अर्थवर्म में ये देखा जाता है, जिसको मेटामेरिक सेगमेंटेशन भी कहते हैं, ठीक। और जो ये फिनोमेना है यानी मेटामेरिक सेगमेंटेशन दिखाने का फिनोमेना है, इसको हम मेटामेरिज्म कहते हैं, ठीक। अगली चीज़ है नोटोकॉर्ड।
मैंने आपको बताया था कि हमारे बॉडी में तीन लेयर होती हैं, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म। तो जो नोटोकॉर्ड है ये मीजोडर्म से बनी हुई है, यानी मीजोडर्मली डिराइव्ड। फिर ये रॉड की तरह होती है, रॉड लाइक स्ट्रक्चर, यहाँ देखिए लिखा हुआ है रॉड लाइक स्ट्रक्चर, ठीक। और ये पीठ के साइड बनती है, डोर्सल साइड। तो ये तीनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और अगली चीज़ है कि ये एम्ब्रियो के स्टेज में होती है, जब हम एम्ब्रियो होते हैं, छोटे होते हैं, और जब हम बड़े हो जाते हैं तो ये नहीं पाई जाती है, सिर्फ एम्ब्रियो के स्टेज में पाई जाती है, ठीक। तो ये तीन चार चीज़ें नोटोकॉर्ड के बारे में याद रखिएगा। अब जिस एनिमल के पास नोटोकॉर्ड होगी उन्हें कॉर्डेट कहेंगे, और जिनके पास नोटोकॉर्ड नहीं होगी उन्हें नॉन कॉर्डेट कहेंगे, ठीक। तो पोरीफेरा से लेके एकाइनोडर्म, यहाँ एकाइनोडर्म लिखा है, हेमिकॉर्डेटा आप लिख लीजिएगा। पोरीफेरा से लेके हेमिकॉर्डेटा तक नोटोकॉर्ड नहीं होती। सिर्फ एक चीज़ आपको याद रखनी है कि सिर्फ कॉर्डेटा में नोटोकॉर्ड होती है और कहीं नहीं। तो कॉर्डेटा एक अकेला ऐसा फाइलम है जिसमें नोटोकॉर्ड पाई जाती है, बाकी कहीं नहीं, ठीक। तो नोटोकॉर्ड हो गया। नॉन कॉर्डेट में पोरीफेरा से हेमिकॉर्डेटा तक, और कॉर्डेट जो होते हैं वो सिर्फ कॉर्डेटा। तो ये हो गया हमारा आखिरी क्लासिफिकेशन का क्राइटेरिया। अब हम आगे चलते हैं।
तो जितने भी हमने अभी तक बेसिस पढ़े हैं उनके हिसाब से
यहाँ पे 11 फाइलम में डिवाइड किया गया है, जैसे आप यहाँ लिस्ट देख रहे हैं एकदम आखिरी वाली लाइन ये जो है, तो ये 11 फाइलम आपको दिखाया गया है यहाँ पे। तो पहला फाइलम है पोरीफेरा, फिर है सीलेंट्रेटा जिसको निडेरिया भी कहा जाता है, फिर है Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata और कॉर्डेटा। तो ये 11 फाइलम है जिसमें एनसीईआरटी ने डिवाइड किया है। अब इसको आप इसी सीक्वेंस में लिख लीजिए, ठीक, क्योंकि ये बहुत काम आएगा। फिर अब हम आगे पढ़ते हैं। एक चीज़ और एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है यहाँ पे कि जो हमारा एकाइनोडर्मेटा है, यहाँ देखिए एकाइनोडर्मेटा, ये रेडियल या बायलेटरल सिमेट्री दोनों शो करता है depending on the stage, stage के हिसाब से। अब ये चीज़ें आपको अभी मैं पढ़ाऊँगा तो अच्छे समझ में आएंगे, ठीक। फिलहाल यहाँ पे एनसीईआरटी ने लिख दिया है तो मैंने बता दिया। तो पहला फाइलम है हमारा फाइलम पोरीफेरा। पोरीफेरा को कॉमनली हम स्पॉन्जेस कहते हैं, इनके मेंबर्स को ये ज़रूर याद रखिएगा। ज़्यादातर जनरली मैरीन होते हैं, ठीक, और मैरीन यानी खारे पानी में पाए जाने वाले, मोस्टली एसिमेट्रिकल होते हैं, ये इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। तो टोटल 11 फाइलम मैंने आपको बताया, उसमें से सिर्फ एक ये पोरीफेरा है जिसमें आपको ज़्यादातर एनिमल्स एसिमेट्रिकल मिलेंगे। फिर उसके बाद इसके आगे जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि इनके पास एक वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है या कैनाल सिस्टम होता है। तो कैनाल सिस्टम हमें पढ़ना है, ये इंपॉर्टेंट है, आइए पढ़ते हैं। तो कैनाल सिस्टम में तीन पोर होते हैं, तीन तरह के पोर होते हैं। पहले तो वाटर जहाँ से इंटर करता है, वाटर इंटर करेगा जिसको ओस्टिया कहते हैं, तो ओस्टिया से पानी अंदर आता है, ठीक, माइन्यूट यानी छोटे पोर्स होते हैं ये। फिर उसके बाद सेंटर में एक कैविटी होती है यानी छेद होते हैं, खाली जगह होती है जिसको स्पॉन्जोसील कहते हैं। तो पानी ऑस्टिया से आता है, स्पॉन्जोसील में भर जाता है, ठीक। फिर उसके बाद ऑस्कुलम नाम का छेद होता है जिससे पानी बाहर निकल जाता है। तो तीन चीज़ आपको याद रखनी है, ऑस्टिया से आएगा, स्पॉन्जोसील में भरेगा, ऑस्कुलम से बाहर निकल जाएगा। अब इससे फ़ायदा क्या होता है, इससे हमें फूड गैदरिंग में यानी खाने को बटोरने में जो पानी आता है उसके साथ छोटे माइक्रोब्स भी आ जाते हैं, तो स्पॉन्जेस में वो सिस्टम होता है जिससे वो माइक्रोब्स पकड़ लेता है और पानी वापस भेज देता है, तो फूड गैदरिंग में हेल्प करता है। रेस्पिरेटरी एक्सचेंज यानी ऑक्सीजन लेने में, पानी में जो ऑक्सीजन डिज़ोल्व होती है उसको ले लेता है और अपनी जो कार्बन डाइऑक्साइड निकालता है उसको वापस पानी में डाल देता है। साथ ही साथ रिमूवल वेस्ट में, वेस्ट के रिमूवल में भी हेल्प करता है। ये जो भी वेस्ट होता है वो पानी में डाल देता है, पानी के थ्रू निकल जाता है। तो वाटर कैनाल सिस्टम इनका बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ कॉइनोसाइट्स। कॉइनोसाइट्स याद रखनी है आपको, एक ऐसी सेल्स होती हैं जो कि कॉलर की तरह होती हैं, जैसे आपके शर्ट की कॉलर होती है उसी तरह होती हैं। और ये स्पॉन्जोसील मैंने यहाँ बताया था, जो बीच में जगह होती है स्पॉन्जोसील, इसी में पाई जाती हैं और इन्हीं के थ्रू ये अपना खाना वाना कैप्चर करता है, ठीक। तो ये कॉलर सेल्स यानी कि इस कॉइनोसाइट्स आपको याद रखनी है।
फिर जो डाइजेशन होता है वो इंट्रासेलुलर होता है, क्योंकि कोई मशीनरी तो है नहीं कि कोई ऑर्गन ऐसा है नहीं जैसे हमारे पास स्टमक है, लेकिन इनके पास सिर्फ सेल है, तो डाइजेशन यहाँ पे इंट्रासेलुलर होगा, किसी तरह का कोई ऑर्गन नहीं है। इंट्रा मतलब सेल के अंदर, किसी एक सेल के अंदर, ठीक। फिर body supported by a skeleton इनके पास जो होता है उसको स्पेक्यूल्स का बना होता है, या फिर कह दो स्पॉन्जिन फाइबर का बना होता है, ये चीज़ आपको याद रखना है। और फिर ये हर्माफ्रोडाइट होते हैं। हर्माफ्रोडाइट मतलब सेक्सेस सेपरेट नहीं होते, मेल और फीमेल दोनों एक ही बॉडी में होगा, ठीक। फिर उसके बाद आगे चलते हैं। जो फर्टिलाइजेशन होता है वो इंटरनल होता है और डेवलपमेंट जो होता है वो इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब होता है कि लार्वा स्टेज जरूर बनेगी, ठीक। तो having a larval stage which is morphological, जो कि मॉर्फोलॉजिकली एडल्ट से देखने में अलग दिखती है, ठीक। तो ये हो गया। अब इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो है एग्जाम्पल। तो एनसीईआरटी ने तीन फिगर यहाँ पे आपको दिखाया है, वो देख लीजिए। पहला ये फिगर, दूसरा ये और तीसरा ये। तो पहला देख लेते हैं। पहला जो है साइकॉन है, दूसरा है you Spongia और तीसरा है स्पॉन्जिला। इसके कॉमन नेम भी हैं, जैसे स्पॉन्जिला को कॉमन स्पॉन्ज कहते हैं, you Spongia को बाथ स्पंज कहते हैं। तो इसके कॉमन नेम एनसीईआरटी ने नीचे दिखाए हैं, आप देख लीजिए ये यहाँ पे। तो देखिए साइकन जो पहला था उसको स्काइफा भी कहते हैं, जो स्पॉन्जिला था उसको फ्रेश वाटर स्पॉन्ज कहते हैं, और जो you Spongia था उसको बाथ स्पॉन्ज कहते हैं, ठीक। तो कॉमन नेम भी याद होने चाहिए क्योंकि neet में बहुत पूछे जाते हैं कॉमन नेम। तो पहला फाइलम हमारा ख़त्म। अब हम आते हैं सेकंड पे, फाइलम सीलेंट्रेटा, जिसको हम निडेरिया कॉमन नाम से कहते हैं। तो निडेरिया का रीज़न भी अभी हम देखते हैं क्यों निडेरिया कहते हैं। They are aquatic, ज़्यादातर एक्वेटिक होते हैं और मोस्टली मैरीन। एक्वेटिक मतलब पानी में रहने वाले, मैरीन मतलब खारे पानी में रहने वाले, ठीक। सेसाइल यानी रुके हुए हो सकते हैं, या फ्री लिविंग यानी कि लगातार तैरते हुए, इस टाइप से भी हो सकते हैं। और सबसे बड़ी बात रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, सीलेंट्रेटा जो होता है वो रेडियली सिमेट्रिकल होता है। अब निडेरिया नाम हमें कहाँ से आया हम ये देखते हैं। तो जो निडेरिया है वो नीडोब्लास्ट से या फिर नीडोसाइट से लिया गया है। अब नीडोब्लास्ट क्या होती है, एक कैप्सूल टाइप की, एक सुई टाइप की होती है, सुई समझ लीजिए, स्टिंगिंग कैप्सूल कहते हैं। स्टिंगिंग मतलब डंक मारना। तो ये एक तरह की सुई होती है, सुई टाइप की, जो डंक मारने के काम आती है, जिसको हम निमेटोसिस्ट कहते हैं। तो ये याद रखिएगा, स्टिंगिंग कैप्सूल या फिर निमेटोसिस्ट। तो निमेटोसिस्ट इनका डंक होता है। अब डंक है तो इसमें इसके काम भी हो सकते हैं। अब डंक का काम पहली बात तो डिफेंस में, यानी किसी से बचाव करने में, जैसे मधुमक्खी देख लीजिए उसके पास भी डंक होता है। दूसरी चीज़ एंकरेज में, तो ये कहीं भी धंसा के डंक अपना धंसा के उस जगह पे रह सकते हैं एक जगह पे। और तीसरी चीज़ प्रे के कैप्चर में, प्रे मतलब होता है शिकार, तो शिकार को पकड़ने के लिए भी ये काम आता है, ठीक। फिर उसके बाद निडेरियंस में जो है टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन होता है, ये आपको पता होना चाहिए, और ये डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, ठीक। फिर उसके बाद इनके एक गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी पाई जाती है इनके पास, और एक ही ओपनिंग होती है, सिंगल ओपनिंग होती है। और माउथ जो होता है इनका वो हाइपोस्टोम नाम के एक स्ट्रक्चर पे होता है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि इनका जो मुंह होता है वो एक स्ट्रक्चर होता है हाइपोस्टोम, उसी पे होता है। फिर आगे चलते हैं, जो एक तरह के निडेरियंस है कोरल्स। कोरल्स बहुत फेमस है, ठीक। कोरल्स जो होते हैं कई कलर्स में आते हैं, अच्छे लगते हैं देखने में। तो कोरल्स जो होता है इनके जो स्केलेटन होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, ठीक। तो corals have a skeleton composed of calcium carbonate. Calcium carbonate मतलब CaCO3, ठीक, कैल्शियम कार्बोनेट। तो अब एक चीज़ इसमें जी इम्पॉर्टेंट है, इनके बॉडी फॉर्म। इनकी बॉडी दो तरह के फॉर्म में होती है, एक कहते हैं पॉलिप और एक कहते हैं मेडुसी, ठीक। तो पहली चीज़ इसको फिगर में समझते हैं, बहुत ही आसान समझ में आएगा। तो फिगर अब आप देखिए, तो पहला फिगर आप यहाँ पे देख रहे हैं ये ऑरेलिया है, ऑरेलिया है, और ये आपको देख रहे हैं आप एक अम्ब्रेला की तरह का, छाते की तरह का है, ठीक। दूसरा फिगर जो आप देख रहे हैं ये एडेम्सिया है, और ये एडेम्सिया जो है ये पॉलीफॉर्म इसको कहते हैं, ठीक। तो ये जो पहला फॉर्म है इस टाइप से, इसको कहते हैं मेडुसा फॉर्म, और ये जो फॉर्म है इसको पॉलिप फॉर्म कहते हैं। तो जो मेडुसा फॉर्म होता है वो छाते टाइप का होता है, ये याद रखिएगा, ठीक। तो पहला ये एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है। पहला देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, पहला एग्जाम्पल ऑरेलिया और ये मेडुसा फॉर्म, यहीं पे एनसीईआरटी ने लिख लिया, ये अच्छी बात है। और दूसरा एग्जाम्पल है एडेम्सिया जो कि पॉलिप की तरह होता है। देख रहे हैं आपको थोड़ा हाइड्रा टाइप का दिख रहा है ना, तो ये होता है पॉलिप टाइप का, पॉलिप है ये, एडेम्सिया है, पॉलिप का होता है ये। अच्छा, एक फिगर रह गया था, ये समझ लीजिए आप। ये दिखाया गया है आपको नीडोब्लास्ट। मैंने आपको अभी नीडोब्लास्ट बताया था जो डंक होता है वो, तो ये आप देख रहे हैं ये पॉइंटेड टाइप की नीडल है जो ये इसी से यहाँ पे ये जो डंक है ये निकला हुआ है, ठीक। तो ये कैप्चर करने के लिए या फिर एंकरेज के लिए काम आ सकता है। और इस पूरे स्ट्रक्चर को आप नीडोब्लास्ट कहते हैं, और जो ये ऊपर वाला स्ट्रक्चर है ये वाला, इसको आप निमेटोसिस्ट कहते हैं या स्टंगिंग कैप्सूल कहते हैं, ठीक। फिर आप आते हैं, हम पढ़ रहे थे स्ट्रक्चर, ठीक। तो दो फॉर्म होते हैं, पॉलिप और मेडुसी। तो जो पहला होता है यानी पॉलिप, वो सेसाइल होता है यानी रुका हुआ, और सिलेंड्रिकल फॉर्म होता है जैसे कि हाइड्रा और एडम्सिया, ठीक। जबकि जो दूसरा होता है वो अम्ब्रेला शेप्ड होता है और फ्री लिविंग होता है, जैसे कि ऑरेलिया या जेलीफिश। जेलीफिश में भी यही देखा जाता है ऑरेलिया वाला शेप, ठीक, अम्ब्रेला शेप्ड। फिर उसके बाद आगे एनसीईआरटी ने बताया है कि कुछ ऐसे निडेरियंस होते हैं जो दोनों शेप दिखाते हैं, यानी आपको मेडुसा और पॉलिप दोनों शेप देखने को मिलेगा, और इसको फॉर्म को अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहते हैं, जिसका साइंटिफिक टर्म है मेटाजेनेसिस। तो मेटाजेनेसिस एक ट्रू अल्टरनेट ऑफ जनरेशन को कहा जाता है, जो कि सीबीएसई के क्वेश्चंस में काफ़ी बार पूछा जा चुका है, ठीक। तो ये याद रखिएगा, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन वो निडेरिया शो करता है जिसमें पॉलिप और मेडुसा दोनों फॉर्म आपको देखने को मिलते हैं। और इसमें क्या होता है, पॉलिप जो होता है वो मेडुसा को बनाता है एसेक्सुअली, और जो मेडुसा होता है वो पॉलिप को बनाता है सेक्सुअली, ठीक। तो आप एग्जाम्पल याद रखिएगा, ओबेलिया। ओबेलिया वो निडेरिया है जिसमें हमें पॉलिप और मेडुसा दोनों फॉर्म देखने को मिलेंगे। जो पॉलिप है वो मेडुसा को एसेक्सुअली बनाएगा और जो मेडुसा है वो पॉलिप को सेक्सुअली प्रोड्यूस करेगा। फिर एग्जाम्पल देखते हैं। पहला है फाइसेलिया, जिसको आप पोर्टुगीज मैन ऑफ वॉर कहते हैं, बहुत ही जहरीला होता है ये। फिर दूसरा है एडम्सिया, जो कि आपने ऊपर देख लिया, इसको सी एनिमोन भी कहते हैं, ठीक। तीसरा है पेनाटुला, जिसको सी पेन भी कहते हैं, नाम से पता है पेन, पेनाटुला, ठीक। चौथा है गॉर्जोनिया, जिसको हम सी फैन भी कहते हैं। और फिर है मियांड्रीना, जिसको आप ब्रेन कोरल कहते हैं। तो ये 5-6 एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं और जो डायग्राम्स दिए गए हैं ये याद रखने हैं, ठीक। हमारा ये ख़त्म हो गया ये सेकंड फाइलम। तो अगला फाइलम है हमारा टीनोफोरा। टीनोफोरा को कॉमनली सी वॉलनट कहा जाता है या कॉम्ब जेलीज कहा जाता है। कॉम्ब जेलीज क्यों कहा जाता है, इसका रीज़न भी है, मैं आपको बताऊंगा जल्दी ही। अब ये एक्सक्लूसिवली मैरीन होते हैं। एक्सक्लूसिवली मतलब होता है कि सिर्फ वहीं पे और कहीं नहीं, ठीक। तो सिर्फ खारे पानी में ही पाए जाएंगे ये। दूसरी चीज़, ये रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं और डिप्लोब्लास्टिक होते हैं और इनमें टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है। फिर अब इनका स्पेशल फीचर देख लेते हैं। इनमें जो होता है कॉम्ब प्लेट्स पाई जाती हैं। कॉम्ब प्लेट्स मतलब मैं आपको समझा देता हूँ एक बार। इनमें सीलिया होते हैं, जैसे ये मान लीजिए एक लाइन है और इस पर दांत लगे होते हैं। आप कंघी आपने देखी है, ऐसे ही तो होता है कंघी में कि एक लाइन पीछे होती है उस पर दांत लगे होते हैं। तो इनमें क्या होता है कि सीलिया होता है इसी टाइप के, जैसे ये दांत होते हैं इसी टाइप से, जैसे कंघी में दांत होते हैं वैसे ही सीलिया होते हैं इनमें। तो इसीलिए कॉम्ब, कॉम्ब मतलब होता है कंघी, ठीक। तो कॉम्ब जेलीज इसीलिए कहा जाता है। अब the body bears 8 external rows of ciliated comb plates, मतलब 8 एक्सटर्नल रोज होती हैं, 8 कंघियाँ अलग अलग लगी होती हैं और वो कंघियाँ बनी होती हैं सीलिया से, ठीक। जो दांत होते हैं कंघी के वो सीलिया से बने होते हैं, जो कि लोकोमोशन में हेल्प करते हैं, यानी आने जाने में और मूव करने में हेल्प करते हैं। फिर डाइजेशन इनका एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रा सेलुलर दोनों तरह का होता है। और इनमें एक बहुत अच्छी प्रॉपर्टी यानी बायोलुमिनेसेंस पाई जाती है। बायोलुमिनेसेंस मतलब जलने की प्रॉपर्टी। जैसे आपने जुगनू देखा होता है जलते हैं, वैसे ही इनमें भी पाया जाता है। ये लाइट एमिट करते हैं, प्रॉपर्टी टू एमिट लाइट, ठीक। फिर उसके बाद सेक्सेस सेपरेट नहीं होते, यानी ये भी हर्माफ्रोडाइट होते हैं। और रिप्रोडक्शन सिर्फ सेक्सुअल होता है, सिर्फ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है। और फर्टिलाइजेशन जो होता है वो एक्सटर्नल होता है और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, ठीक। तो छोटा सा फाइलम है ये, आसानी से याद हो जाएगा आपको।
एग्जाम्पल दो याद रखने हैं, प्लूरोब्रैकिया और टीनोप्लेना, ठीक, टीनोप्लेना याद रखिएगा। तो प्लूरोब्रैकिया का हमें फिगर दिया गया है एनसीईआरटी में, वो हम देख लेते हैं। तो ये टीनोब्रैकिया का फिगर है और ये जो ये चीज़ लटका हुआ है ये वही है, कंघी टाइप का जो स्ट्रक्चर होता है वही है, ठीक। तो 8 टोटल पाए जाते हैं ये, देखिए नीचे लिखा हुआ है एग्जाम्पल ऑफ टीनोफोरा, प्लूरोब्रैकिया का एग्जाम्पल है। अगला है हमारा फाइलम प्लेटीहेलमिन्थेस, ठीक। तो प्लेटीहेलमिन्थेस पढ़ लेते हैं। ये डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड होते हैं, मतलब पिचके हुए होते हैं, सिंपली समझिए पिचके हुए होते हैं। Hence are called flat worm. अब पिचके होते हैं इसीलिए फ्लैट होते हैं, इसीलिए फ्लैट वर्म कहा जाता है। फिर they are mostly endoparasite. Endo मतलब अंदर, पैरासाइट मतलब जो रहते हैं। जैसे हमारे यहाँ हमारे स्टमक में अगर ह्यूमन की बात करें तो स्टमक में हमारे कई बैक्टीरिया पाए जाते हैं, ठीक, तो वो एंडोपैरासाइट हुए। वैसे ही प्लेटीहेलमिन्थेस जो होते हैं वो भी एंडोपैरासाइट होते हैं। ये एनिमल्स में पाए जाते हैं, including human beings, human beings में भी पाए जाते हैं। अब ये बाइलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं और ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, साथ ही साथ ये एसिलोमेट होते हैं, ठीक, सीलोम नहीं पाया जाता है। और ये एक अकेला फाइलम है जहां आपको ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलेगा, ठीक। तो ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन सिर्फ प्लेटीहेलमिन्थेस में देखने को मिलेगा। फिर इनके पास हुक्स और सकर होते हैं। हुक्स जो होता है वो इनको पकड़ के रखने के लिए होता है। जैसे हम अपने स्टमक की बात करें तो स्टमक की दीवार से ये हुक को गड़ा लेंगे और पकड़ के रखेंगे। सकर होता है चूसने के लिए, खून चूसना या फिर न्यूट्रिएंट चूसना, ठीक, तो सक करने के लिए होता है sucker. Present in the parasitic form, जो पैरासिटिक होते हैं उनमें हुक्स और सकर पाया जाता है, ठीक, याद रखिएगा पैरासिटिक वाले में, ठीक। Some of them absorb nutrients, absorb करते हैं न्यूट्रिएंट्स को host directly through the body surface, यानी डायरेक्टली बॉडी सरफेस से एब्जॉर्ब कर लेते हैं न्यूट्रिएंट को। और जो ये होते हैं प्लेटीहेलमिन्थेस, इनमें एक स्पेशलाइज्ड सेल, स्पेशल सेल पाई जाती है जिसको आप फ्लेम सेल कहते हैं। तो फ्लेम सेल जो होती है वो ऑस्मो रेगुलेशन यानी मेंटेन करती है वाटर के बैलेंस को। ऑस्मो रेगुलेशन मतलब वाटर का बैलेंस मेंटेन करना, और एक्सक्रीशन को मेंटेन करती है। ये दोनों पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली चीज़ फ्लेम सेल कहाँ पाई जाती है, प्लेटीहेलमिन्थेस में। दूसरी चीज़ काम इसका, और ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन, तो ये याद रखिएगा। फिर फर्टिलाइजेशन जो होता है इंटरनल होता है और डेवलपमेंट होता है मेनी लार्वल स्टेज से, यानी यहाँ भी आपको इनडायरेक्ट डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। कुछ मेंबर जैसे प्लेनेरिया, प्लेनेरिया एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है इसका। हाई रीजनरेशन कैपेसिटी होती है, ये neet में क्वेश्चन आ चुका है। हाई रीजनरेशन का, रीजनरेशन मतलब होता है प्लेनेरिया को काट दीजिए तो हर एक पार्ट एक नया प्लेनेरिया बना लेगा, ठीक। तो इनमें काफ़ी ज़्यादा प्लेनेरिया में काफ़ी ज़्यादा हाई रीजनरेशन कैपेसिटी होती है, उसको आप छोटे छोटे टुकड़े में बांट देंगे तो हर एक टुकड़ा एक नया ऑर्गेनिज्म बन जाएगा, ठीक।
फिर इसका एग्जाम्पल दो दिया गया है, टीनिया जिसको आप टेप वर्म कहते हैं और फैशियोला जिसको आप लीवर फ्लूक कहते हैं, ठीक। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं। अब ये दिया गया है आपको फिगर टेप वर्म का पहला फिगर जो है, ये देख रहे हैं आप, टेप की तरह दिख ही रहा है टेप वर्म, और चपटा हुआ है देख लीजिए, इसी वजह से डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड कहा गया था। और दूसरा फिगर लीवर फ्लूक का ये यहाँ पे दिखाया गया है आपको, ठीक। और यहाँ पे आपको बाइलेटरल सिमेट्री अच्छे से दिख भी रही है, ठीक। तो ये दोनों फिगर याद रखिएगा। तो आज के लेक्चर में इतना ही और बाकी का हम अगले लेक्चर में कवर करेंगे। ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं जाएगा, 2-3 लेक्चर में पूरा कंप्लीट हो जाएगा। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और thanks for watching.